डियर स्टूडेंट, लास्ट वीडियो में हमने यहाँ पे Biot Savart Law के बारे में पढ़ा था। यहाँ तक हमने कर लिया था कि magnetic field induction at a point P due to a current through the entire wire, ठीक है, ये हमने कर लिया था कि जो आपका मैग्नेटिक फील्ड होगा integral of mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square, या फिर हम इसको वेक्टर फॉर्म में अगर लिखें तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं I D L cross R, I D L cross R vector, ठीक है। तो ये हमने अपना, आ, लास्ट वीडियो में किया था। इसके बाद हम इसी को कंटिन्यू करते हैं। Biot Savart Law in the terms of current density J can be written as, अगर हम Biot Savart Law को the terms of current density J लिखें तो हमें इसकी टर्म्स में लिखना है, ठीक है। तो हमें इसकी टर्म्स में बनाना है, इसको I D L की टर्म्स में बनाना है। तो जो आपका करंट डेंसिटी होता है, करंट डेंसिटी हमें पता है किसके बराबर होता है, जे जो होता है current density is equal to current upon area होता है, करंट अपॉन एरिया, ठीक है। तो यहाँ पे हमने लिखा फिर जे, जे जो है वो आपका करंट अपॉन एरिया है। अब हमें यहाँ पे किसकी वैल्यू चाहिए, हमें I D L की वैल्यू चाहिए, तो इसको हम डी एल से मल्टीप्लाई कर लेंगे और डी एल से डिवाइड कर देंगे, यानी कि जो I D L, हो, ठीक है। तो फिर हमने यहाँ पे I D L की वैल्यू चाहिए और फिर एरिया इंटू लेंथ जो है किसके बराबर होता है, वो वॉल्यूम के बराबर होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी बन जाएगी जे इज इक्वल टू, इसको हमने लिखा आई अपॉन ए, ठीक है। इसको फिर हमने, क्योंकि हमें I D L चाहिए तो डी एल से मल्टीप्लाई किया, डी एल से डिवाइड किया, तो ये हो जाएगा आपका I D L upon और एरिया इंटू लेंथ क्या होती है आपकी, वॉल्यूम होती है, तो ये बन जाएगा आपका डी वी। तो इस वाले फैक्टर में ये जो I D L है, ठीक है, ये I D L आपका क्या बन जाएगा, I D L आपका बन जाएगा जे इंटू डी वी। तो I D L की जो वैल्यू आएगी आपके पास that will be J into D V, क्योंकि आपको क्या चाहिए, in the terms of current density चाहिए, तो I D L की जो वैल्यू आएगी that will be J into D V. तो यहाँ पे हम लिख लेंगे इसको फिर, तो I D L cross R की जगह फिर ये आ जाएगा आपका J into D V, J क्या है आपका करंट डेंसिटी, तो इसको हम लिखेंगे तो ये आपका बन जाएगा फिर इस टर्म्स में, यानी कि ये जो टर्म है ये आपकी बन जाएगी यहाँ पे। तो I D L cross R जो है इसकी जगह आपका क्या आ जाएगा, जे क्रॉस आर, ठीक है, जे क्रॉस आर हो जाएगा और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा डी इंटू वी, क्योंकि I D L जो है यहाँ पे हमने निकाला कि जो I D L की वैल्यू है वो किसके बराबर होगी, जे इंटू डी वी के बराबर होगी, क्योंकि जे क्या है आपका करंट डेंसिटी है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका I D L cross R था तो ये किसके बराबर हो जाएगा, that will be J cross R into D V तो ये बन जाएगा आपका, ठीक है। तो अगर हमारे पास कोई भी मैग्नेटिक इंडक्शन निकालना है, हमको मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है in the terms of current density, तो हम उसको इस फॉर्म में लिख सकते हैं D B is equal to mu zero upon four pi J cross R upon R cube into D V. तो यहाँ से हमने निकाला कि जो आपका करंट डेंसिटी होती है वो करंट अपॉन एरिया के बराबर होती है, ठीक है। तो यहाँ पे जो जे, जे है वो आपकी करंट डेंसिटी होती है और जो डी वी है ये आपका वॉल्यूम ऑफ एलिमेंट होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हमें निकालना है Biot Savart law in the terms of, अब हमें किसके टर्म्स में निकालना है, अब हमें इसकी टर्म्स में निकालना है in the terms of charge Q and velocity V, in the terms of charge Q and velocity V, ठीक है। तो यहाँ पे हमें पता है कि आ, हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें किसकी वैल्यू पुट करनी है, हम हमको क्या दिया हुआ है, I D L cross R दिया हुआ है, तो इसकी जगह हमें चाहिए किसके टर्म्स में हमें बनाना है, क्यू और वी की टर्म्स में बनाना है, ठीक है। तो हमें पता है कि करंट किसके बराबर होता है, करंट जो होता है आपका चार्ज अपॉन टाइम होता है, current is equal to charge upon time. तो ये हो गया आपके पास चार्ज और टाइम को हमने लिख दिया डी टी लिख दिया यहाँ पे, ठीक है। और अब हमें क्या चाहिए, डी एल चाहिए, तो यहाँ पे हम इसके साथ डी एल के साथ में मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ भी जो हम डी एल के साथ में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो इसको फिर हम ऐसे भी लिख सकते हैं Q into D L by D T, और D L by D T जो होती है आपकी rate of change of length, यानी कि ये हो गया आपका length upon time. Length upon time किसके बराबर होता है, वेलोसिटी के बराबर, ठीक है। तो ये चीज़ जो है ये क्या बन जाएगी आपकी वेलोसिटी बन जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान से देखो हमने इसमें क्या किया है, क्योंकि हमें क्या दिया हुआ था फॉर्मूले में, I D L cross R दिया गया है फॉर्मूले में। अब हमें इसको किसकी टर्म्स में लिखना है, क्यू और वेलोसिटी की टर्म्स में लिखना है। तो जो आई होता है वो हमारा किसके बराबर होता है, चार्ज अपॉन टाइम। तो चार्ज है आपका क्यू और टाइम को यहाँ पे लिखा है डी टी। अब आई के साथ में डी एल है तो इसके साथ में भी हमने डी एल लिख लिया। अब ये जो D L by D T होता है तो इसको हमने लिख लिया Q D L by D T. तो D L by D T जो होता है ये आपकी वेलोसिटी के बराबर होता है, लेंथ अपॉन टाइम जो होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम ये वेलोसिटी के बराबर होता है। तो ये हो जाएगा आपका क्यू इंटू we, यानी कि जो आपका I D L है वो किसके बराबर आ गया, क्यू इंटू we के बराबर आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे फिर हम इसको किसके बराबर लिख सकते हैं, जो आपके पास था I D L cross R, तो इसको हम किसके टर्म्स में लिखेंगे, तो ये किसके बराबर आ गया आपका क्यू इंटू we के बराबर। तो ये हो जाएगा आपका क्यू, या तो इसकी जगह आ जाएगा आपका we cross are.
ठीक है, तो ये ऐसे आ जाएगा आपका। तो I D L cross R को जब हम in the terms of charge और वेलोसिटी लिखेंगे तो वो क्या फॉर्मूला बन जाएगा आपका, Q into V cross R, क्योंकि यहाँ पे जो I D L है वो किसके बराबर बन गया, क्यू वी के बराबर बन गया। तो I D L जो है वो आपका क्यू वी के बराबर बन गया, तो इसको हम लिखेंगे क्यू वी क्रॉस आर. तो इस टर्म्स में हम इसको लिखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट फिर यही आपसे पूछा गया है कि इसी को ये आपको बताना है in the terms of magnetizing force और मैग्नेटाइजिंग इंटेंसिटी। तो ये हम, अ, इसमें इससे नेक्स्ट वाले चैप्टर में देखेंगे कि क्या आपका मैग्नेटाइजिंग फोर्स होता है, क्या आपकी मैग्नेटाइजिंग इंटेंसिटी होती है। तो यहाँ पे सिर्फ आप इतना याद कर लो कि ये जो होती है ये आपकी मैग्नेटाइजिंग इंटेंसिटी एच होती है, ठीक है, मैग्नेटाइजिंग इंटेंसिटी एच। और जो बी होता है वो किसके बराबर होता है, B is equal to mu zero H के बराबर होता है। तो यहाँ पे जो एच हो जाएगा that will be equal to B by mu naught, ठीक है। तो अगर हमें एच के टर्म्स में लिखना है तो जो बी का फॉर्मूला है उसको हमें किससे डिवाइड करना पड़ेगा, म्यू नॉट से डिवाइड करना पड़ेगा। तो जो हमारा फॉर्मूला बी के लिए निकला है अगर हम उसको म्यू नॉट से डिवाइड कर देंगे तो हमारे पास किसकी वैल्यू आ जाएगी, डी एच की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। और डी बी की वैल्यू हमें पता है किसके बराबर होती है, mu naught upon four pi I D L cross R upon R cube, ठीक है। तो यहाँ से जब हमारा जो डी बी वाले फॉर्मूले में हमारे यहाँ पे म्यू नॉट भी होता है, ठीक है, तो जब हम इसको म्यू नॉट से डिवाइड करेंगे तो ये वाले म्यू नॉट से ये वाला म्यू नॉट कैंसिल हो जाएगा। तो आपके पास फॉर्मूला डी एच की वैल्यू क्या आएगी, तो डी एच की ये वैल्यू आएगी आपके पास। तो डी एच की जो आएगी आपके पास ये वैल्यू आएगी one upon four pi I D L cross R upon R cube, यानी कि जो हमारे, हमारे पास डी बी वाला फॉर्मूला था उसको हमने म्यू नॉट से डिवाइड कर दिया, तो इसके फॉर्मूले में क्या आ रहा था आपका mu naught upon four pi होता है। तो जब आप इसको म्यू नॉट से डिवाइड कर दोगे तो आपके पास क्या बचेगा, वन अपॉन फोर पाई बचेगा यहाँ पे, ठीक है। तो डी एच की जो वैल्यू आएगी वो आएगी आपके पास one upon four pi I D L cross R upon R cube, ठीक है। और जो सी जी एस यूनिट में इसकी वैल्यू जो होती है, सी जी एस यूनिट में जो ये वन अपॉन फोर पाई की वैल्यू होती है, सी जी एस यूनिट में ये जो होती है इसकी वैल्यू वन के बराबर होती है। तो सी जी एस यूनिट में हम इसको लिख सकते हैं D H is equal to I D L cross R upon R cube, क्योंकि इसकी वैल्यू जो हो वो वन हो जाएगी, तो यहाँ पे सिर्फ आपके पास बचेगा ये। तो ऐसा ही सिस्टम में इसकी वैल्यू को हम ऐसे लिख सकते हैं और सी जी एस सिस्टम में हम इसकी वैल्यू को ऐसे लिख सकते हैं। तो इसमें इस टॉपिक में हमने देखा Biot Savart Law वाला तो हमने लास्ट वाले वीडियो में टॉपिक हम कर चुके हैं। तो ये हमने फॉर्मूला निकाला था अपना Biot Savart Law के लिए, ठीक है। तो ये मैग्नेटिक इंडक्शन हमने किसी भी पॉइंट पे निकाला, integration of mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. फिर हमने इसको in the terms of current density लिखा कि अगर करंट डेंसिटी की टर्म्स में लिखेंगे तो ये हो जाएगा आपका J J cross R upon R cube into D V. और अगर हम इसको चार्ज और वेलोसिटी की फॉर्म में लिखें तो ये हो जाएगा आपका Q V cross R upon R cube.
और अगर हम इसको in the terms of magnetizing intensity लिखें तो ये हो जाएगा आपके पास one upon four pi I D L cross R upon R cube, ठीक है। तो इस तरीके से हमने देखा कि ये Biot Savart Law के बारे में हमने डिटेल से पढ़ा है। नेक्स्ट इसमें है फिर आपका features of Biot Savart Law कि Biot Savart Law की क्या क्या सिग्निफिकेंस है आपके, what are the features of Biot Savart law, ठीक है। तो Biot Savart Law के क्या क्या features होते हैं, क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होती है इसकी। तो फर्स्ट इसमें दिया गया है this is analogous to Coulomb's law in electrostatics. Features Biot Savart law की क्या है, this law is analogous to Coulomb's law in electrostatics. तो यानी कि कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक में क्या बताया था, तो उसने ये बताया था कि अगर आपके पास कोई भी दो चार्ज पार्टिकल हैं, कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक में हमने पढ़ा कि अगर आपके पास कोई भी दो चार्ज पार्टिकल हैं, पहले का चार्ज आपका क्यू वन है, दूसरे चार्ज का क्यू टू है, और इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो आर है, तो इनके बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन या फोर्स ऑफ रिपल्शन होगा वो किसके बराबर होता है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. तो ये हमने कूलम्स लॉ के बारे में पढ़ा था कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक में आपका कूलम्स लॉ होता है वो किसके बराबर होता है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. तो ये इसके बराबर होता है आपका कूलम्स लॉ, ठीक है। तो जो Biot Savart Law भी फिर हमने पढ़ा कि कोई भी अगर आपका Biot Savart Law में हमने क्या पढ़ा कि कोई भी अगर आपका करंट एलिमेंट है जिसमें से कि करंट आपका आई फ्लो कर रहा है और ये करंट एलिमेंट जो होगा ये आपका आइडियल होगा, तो इसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होगा वो किसके बराबर होगा, mu naught upon four pi I D L cross R upon R cube. तो ये हमने देखा, ठीक है। तो कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक में हमने देखा कि दो चार्ज पार्टिकल के बीच में, कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक में हमने देखा कि दो चार्ज पार्टिकल के बीच में जो हमारा फोर्स होता है उसको हम ऐसे लिखते हैं one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square, उसको हम ऐसे लिखते हैं कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक। और इसमें हमने Biot Savart Law में हमने क्या पढ़ा कि कोई भी अगर आपके पास करंट एलिमेंट है I D L, उसकी वजह से जो आपका मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस होता है उसकी वैल्यू किसके बराबर होती है, mu naught upon four pi I D L cross R by R cube. तो ये हमने पढ़ा, ठीक है। तो इसमें हमने देखा कि जैसे आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक में कूलम्स लॉ होता है वैसे ही आपका मैग्नेटोस्टैटिक्स में क्या होता है, वैसे ही आपका Biot Savart Law होता है। तो ये जो आपका Biot Savart Law है ये कूलम्स लॉ के जैसे ही है आपका, ठीक है। तो कूलम्स लॉ में हम दो चार्ज पार्टिकल के बीच में फोर्स की वैल्यू निकालते हैं और Biot Savart Law में हम किसी भी चार्ज, किसी भी करंट एलिमेंट की वजह से कितना मैग्नेटिक फील्ड होगा वो हम निकालते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट क्या हो गया कि ये जो आपका Biot Savart Law होता है ये आपका सेम वैसे ही होता है जैसे कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक होता है, सेम वैसे ही आपका Biot Savart Law होता है।
ठीक है। सेकंड पॉइंट गिवन है इसमें, the direction of D B is perpendicular to both I D L and R and it is given by right hand thumb rule. तो इसने क्या कहा है कि जो मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होती है, तो इसमें हमने अभी निकाला कि जो फॉर्मूला हमने लिखा D B is equal to mu zero upon four pi I D L cross R by R cube. तो ये हमने वेक्टर फॉर्म लिखी। तो इसमें हम देखेंगे कि जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है वो किसके परपेंडिकुलर है, ठीक है, वो I D L की परपेंडिकुलर भी है और वो आर की परपेंडिकुलर भी है, क्योंकि दोनों का क्या है यहाँ पे क्रॉस प्रोडक्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो डी बी की जो डायरेक्शन है that is equal to I D L cross R. तो यहाँ पे हमने देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो I D L की भी परपेंडिकुलर होगी और आर वेक्टर की भी परपेंडिकुलर होगी, दोनों के परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। तो यानी कि ये आपके करंट एलिमेंट की भी परपेंडिकुलर होती है, I D L जो है ये आपका करंट एलिमेंट है, करंट एलिमेंट के भी परपेंडिकुलर होती है और जो आपका डिस्टेंस are है उसके भी परपेंडिकुलर होती है। तो I D L क्या है, जैसे कि यहाँ पे कोई वायर है आपकी, तो ये कोई वायर है आपकी मान लो, इसमें से आपने छोटा सा एलिमेंट ले लिया और ये तो I D L की डायरेक्शन होगी, तो यानी कि जो मैग्नेटिक फील्ड है इसके भी परपेंडिकुलर होगी, इसके परपेंडिकुलर होगी। और ये जो आर है, ये आर जो है जहाँ पे मैं मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है उसका करंट एलिमेंट से डिस्टेंस, तो ये इसके भी परपेंडिकुलर होगी, यानी कि आर के भी परपेंडिकुलर होगी और I D L के भी परपेंडिकुलर होगी, ठीक है। तो यहाँ पे यही बताया गया है कि जो डायरेक्शन ऑफ डी बी है is perpendicular to both I D L, यानी कि वो I D L के भी परपेंडिकुलर है, यानी कि जो करंट जा रहा है आपका उस करंट के भी परपेंडिकुलर है और जहाँ से ये डिस्टेंस are है उसके भी परपेंडिकुलर होती है। और इसको किस उससे दिया जाता है, it is given by the right hand thumb rule. Right hand thumb rule से हम इसकी डायरेक्शन निकाल सकते हैं। नेक्स्ट फीचर इसमें गिवन है, if theta is equal to zero, if theta is equal to zero the point P lies on the axis of linear conductor carrying current and on the wire carrying the current then. तो इसने क्या, क्या बताया कि अगर जो हमारा पॉइंट पी है, तो अभी हमने देखा कि कोई भी ये आपका करंट एलिमेंट है, ठीक है, और ये I D L का जो करंट एलिमेंट है, और यहाँ पे अगर आपका कोई भी पॉइंट पी है और दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो है आपका आर, ठीक है। और थीटा हमने क्या एंगल माना था कि I D L और पी के बीच का जो एंगल है, सॉरी I D L और आर के बीच का जो एंगल है वो आपका थीटा होता है। तो इसने क्या कहा है कि अगर जो पॉइंट पी है वो आपका कंडक्टर के ऊपर ही लाई कर रहा है, यहाँ पे तो पॉइंट पी आपका यहाँ पे है, आर डिस्टेंस पे है, ठीक है। इस वाले फिगर में अगर हम ध्यान से देखें, ये अगर आपका करंट एलिमेंट है जिसमें से करंट आपका जा रहा है, और यहाँ पे अगर मान लो पॉइंट पी है, तो ये दोनों के बीच का जो डिस्टेंस होता है ये आर होता है। तो ये कह रहा है कि अगर ये वाला पॉइंट पी आपका वायर के ऊपर ही है, अगर ये वाला जो पॉइंट पी है ये वायर के ऊपर ही अगर हमारा है, ठीक है, तो आपकी जो थीटा की वैल्यू होगी वो क्या हो जाएगी, ज़ीरो डिग्री। तो अभी हमने देखा थीटा किसका एंगल है कि ये जो वायर है और ये जो पॉइंट पी है, ये वायर जिसमें से करंट जा रही है, ठीक है, इस वायर और इस आर के बीच का जो डिस्टेंस है वो आपका थीटा होता है। तो वो कह रहा है कि अगर आपका जो पॉइंट पी है, ये वाला पॉइंट पी अगर हम इस वायर के ही ऊपर रख दें तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो, क्योंकि पॉइंट आपका वायर के ऊपर ही है तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, ज़ीरो, क्योंकि थीटा एंगल है कि वायर के और आर के बीच में, वायर के और आर के बीच में, ठीक है, और आर आपने कहाँ रख दिया, पॉइंट पी आपने कहाँ रख दिया, वायर के ही ऊपर रख दिया, तो थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी यहाँ पे, ज़ीरो हो जाएगी। तो थीटा की वैल्यू ज़ीरो होने का मतलब क्या है कि जो आपका पॉइंट पी पहले यहाँ पे था उस पॉइंट पी को आपने वायर के ही ऊपर रख दिया, ठीक है, तो उस केस में थीटा की वैल्यू जो है वो ज़ीरो हो जाएगी। और हमें पता है यहाँ पे I D L cross R को अगर हम लिखें, I D L cross R का अगर हम वो निकालें क्रॉस प्रोडक्ट, तो ये हो जाएगा आपका I D L R sine theta, ठीक है। तो थीटा को अगर हम ज़ीरो पुट करें, थीटा को हम ज़ीरो पुट करें तो साइन ज़ीरो की वैल्यू कितनी होती है, ज़ीरो। तो इसका मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आएगी वो कितनी आएगी आपकी, ज़ीरो। तो इसका मतलब ये जो आपका मैग्नेटिक फील्ड है डी बी, ये कितना आएगा, ज़ीरो, ठीक है। तो थीटा की वैल्यू अगर आपकी ज़ीरो डिग्री है, इसका मतलब जो पॉइंट पी है वो आपका एक्सिस पे लाई कर रहा है और उस केस में थीटा की वैल्यू आपकी ज़ीरो होगी और जो मैग्नेटिक इंडक्शन है उसकी वैल्यू ज़ीरो होगी। तो अगर पॉइंट पी आपका वायर के ही ऊपर लाई कर रहा है या वायर के एक्सिस पे लाई कर रहा है तो उस केस में थीटा की वैल्यू ज़ीरो होगी और करंट मैग्नेटिक इंडक्शन की वैल्यू जो है वो ज़ीरो होगी। नेक्स्ट इसमें फिर गिवन है आपका, इसमें फिर नेक्स्ट पॉइंट जो आपका गिवन है, it means that there is no magnetic induction at any point on the thin linear current carrying wire, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया कि there is no magnetic field induction at any point on the thin current carrying conductor, यानी कि अगर आपके पास कोई थिन करंट कैरिंग कंडक्टर है, अगर उसी के ऊपर आप कोई पॉइंट ले लो तो उस पॉइंट के ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू है वो कितनी होगी, ज़ीरो होगी। अगर पॉइंट पी हमारा थिन करंट कैरिंग कंडक्टर के ही ऊपर लाई कर रहा है, कंडक्टर के ऊपर ही अगर हमारा कोई पॉइंट लाई कर रहा है तो उसके ऊपर जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू होगी वो कितनी होगी, ज़ीरो होगी, ठीक है। सेम यही होगा जब पॉइंट पी आपका थीटा की वैल्यू कितनी है, वन एट्टी डिग्री है, तब भी इसकी वैल्यू क्या होगी आपकी, ज़ीरो होगी। थीटा की वैल्यू ज़ीरो होती है तो साइन ज़ीरो कितना होता है, ज़ीरो होता है। ऐसे ही जब थीटा की वैल्यू आपकी कितनी होगी, 180 डिग्री होगी, तो साइन 180 डिग्री की वैल्यू भी क्या होती है, ज़ीरो। तो इसका मतलब जब थीटा की वैल्यू आपकी ज़ीरो है या थीटा की वैल्यू आपकी 180 डिग्री है तो उस केस में जो आपका मैग्नेटिक इंडक्शन है वो आपका ज़ीरो होगा। इसका मतलब जब पॉइंट पी आपका वायर के ऊपर ही लाई कर रहा है तो उस पॉइंट पे आपका कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगा, कोई भी मैग्नेटिक इंडक्शन नहीं होगा। फिर हम देखेंगे कि मैक्सिमम कब होगा। जब थीटा की वैल्यू आपकी 90 डिग्री होगी तो उस केस में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आपका मैक्सिमम होगा, क्योंकि साइन 90 है आपके पास, साइन थीटा की जगह क्या हो जाएगा आपका साइन 90, और साइन 90 की वैल्यू मैक्सिमम होती है और इसकी वैल्यू होती है 1, तो जो डीबी की वैल्यू आएगी वो आएगी आपकी mu zero upon four pi, ठीक है, I D L sine theta upon R square, ठीक है। तो ये इसकी मैक्सिमम वैल्यू होगी कि जब थीटा की वैल्यू आपकी 90 डिग्री होती है, इसका मतलब कि जो आपका करंट एलिमेंट है ये आपका करंट एलिमेंट है और इसके परपेंडिकुलर अगर आप कोई पॉइंट पी लेते हो तो दोनों के बीच का अगर एंगल 90 डिग्री है तो उस केस में आपका जो मैग्नेटिक फील्ड इंडक्शन है वो मैक्सिमम होगा और उसकी वैल्यू आएगी आपकी mu naught upon four pi I D L upon R square, ठीक है। तो समझ में आ गया। तो यहाँ पे हमने features देखी आपकी कि आपकी जो <clears throat> Biot Savart law की क्या फीचर होगी, ठीक है। तो पहला हमने देखा कि ये जो Biot Savart law होता है ये सेम वैसे ही होता है जैसे हमारा कूलम्स लॉ इन इलेक्ट्रोस्टैटिक होता है। सेकंड पॉइंट हमने देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होगी वो आइडियल के भी परपेंडिकुलर होगी और आर वेक्टर के भी परपेंडिकुलर होगी। फिर हमने देखा कि अगर थीटा की वैल्यू ज़ीरो है, यानी कि अगर पॉइंट पी हमारा वायर के ही ऊपर लाई कर रहा है तो हमारे मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू ज़ीरो होगी। नेक्स्ट पॉइंट हमने देखा कि थीटा की वैल्यू अगर आपकी 90 डिग्री है तो उस केस में थीटा की वैल्यू 90 डिग्री है तो उस केस में जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आपका मैक्सिमम होगा। इसका मतलब पॉइंट पी जो है वो आपका करंट एलिमेंट से 90 डिग्री पे होगा। और जब थीटा की वैल्यू आपकी 180 डिग्री होगी तो उस केस में भी मैग्नेटिक इंडक्शन जो है वो आपका ज़ीरो होता है, ठीक है। तो ये था आपका features of Biot Savart law. Next इसमें टॉपिक है हमारा what are the similarities and differences between Biot Savart law and Coulomb's law, ठीक है। तो इसमें हम देखेंगे कि जो आपका Biot Savart law होता है और जो आपका कूलम्स लॉ होता है उसमें क्या-क्या सिमिलैरिटीज़ होती हैं और क्या-क्या उसमें डिफरेंसेस होते हैं। तो ये क्वेश्चन भी जो है आपका इंपॉर्टेंट है, ये 2 और 3 मार्क्स में आ सकता है। तो Biot Savart law क्या होगा कि Biot Savart law ने क्या बताया कि किसी भी करंट एलिमेंट की वजह से आप क्या निकाल सकते हो, मैग्नेटिक फील्ड निकाल सकते हो, और उसकी वैल्यू उसने क्या दी, D B is equal to Mu naught upon four pi, अगर हम इसको ऐसे लिख लें I D L sine theta upon R square, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, मैग्नीट्यूड वाइज हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं I D L sine theta upon R square. और जो आपका कूलम्स लॉ होगा, कूलम्स लॉ जो होता है आपका F is equal to one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. ठीक है, तो ये हमें दोनों पता चल गए हमें कूलम्स लॉ क्या होता है और बायोट सेवर्ट लॉ क्या होता है। ठीक है, तो Biot Savart law for the magnetic field has certain similarities as well as differences with Coulomb's law for the electrostatic field. तो इसने क्या कहा कि जो आपका बायोट सेवर्ट लॉ है और बायोट सेवर्ट लॉ से हम क्या निकालते हैं, मैग्नेटिक फील्ड निकालते हैं, और जो आपके कूलम्स लॉ से हम क्या निकालते हैं, कूलम्स लॉ जो हम इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड में यूज़ करते हैं, तो दोनों के बीच में कुछ ना कुछ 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 सिमिलैरिटीज़ भी होती हैं और कुछ कुछ जो हैं वो डिफरेंसेस भी होते हैं। दोनों में कुछ सिमिलैरिटीज़ भी हैं और कुछ आपके डिफरेंसेस भी होते हैं। तो फर्स्ट पॉइंट क्या है, बोथ आर लॉन्ग रेंज, दोनों जो हैं ये आपके लॉन्ग रेंज हैं। Since both depend inversely on the square of the distance from the source to the point of interest, the principle of, तो पहला पॉइंट क्या दिया है कि दोनों जो हैं वो आपके लॉन्ग रेंज हैं। ठीक है, तो दोनों क्या दिए गए हैं, both are long range since both depend inversely on the square of distance from the source to the point of interest. तो इसमें अगर हम देखें तो इसने क्या कहा है कि दोनों फोर्सेस जो होते हैं वो आपके लॉन्ग रेंज होते हैं। ठीक है, और दोनों ही फोर्सेस जो हैं inversely on the square of distance पे डिपेंड करते हैं। दोनों ही जो होते हैं, जो आपका बायोट सेवर्ट लॉ होता है और जो आपका कूलम्स लॉ होता है, दोनों ही जो है वो लॉन्ग रेंज फोर्स हैं, यानी कि इनकी जो रेंज होती है वो ज़्यादा होती है, और दोनों ही inversely on the square of distance पे डिपेंड करते हैं। Inversely on the square of distance पे डिपेंड करते हैं। इसका मतलब कि अगर हम कूलम्स लॉ को लिखें, कूलम्स लॉ में क्या होता है आपका one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. तो अगर हम यहाँ पे देखें कूलम्स लॉ का, अगर हम आर के साथ में रिलेशन देखें तो इसको हम क्या लिख सकते हैं कि जो एफ है वो आर स्क्वायर के साथ में इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर आप आर का, आपका आर इंक्रीज होगा तो एफ की वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो इसको हम लिख सकते हैं कि कूलम्स लॉ में जो फोर्स होता है that is F. ठीक है, तो यानी कि कूलम्स लॉ के जो कूलम्स लॉ में जो फोर्स होता है that is inversely proportional to one upon R square. ठीक है, तो ये भी हमने देखा क्योंकि Q one Q two by R square है, तो यानी कि जो एफ है वो inversely on the square of the distance. F किस पे डिपेंड कर रहा है, inversely on the square of the distance पे डिपेंड कर रहा है। तो ऐसे अब हम देखते हैं कि मैग्नेटिक फील्ड में भी, तो मैग्नेटिक फील्ड के लिए जो हमने लिखा बी, इसको हमने ऐसे लिखा था वेक्टर फॉर्म में mu zero upon four pi I D L cross R upon R cube, इसको हमने ऐसे लिखा था, ठीक है। तो इसको हम सोल्व करके लिखें अगर, तो इसको हम लिखें mu zero upon four pi, तो इसको हम लिखें अगर I D L cross R को हम क्या लिख सकते हैं, D R sine theta upon R cube. तो ऊपर वाला फैक्टर आपका क्या हो गया, I D L R sine theta. तो डी एल क्रॉस आर को मैंने क्या लिख दिया, D L R sine theta. तो एक वाला आर जो है नीचे वाले आर क्यूब से कैंसिल हो जाएगा, तो हमारे पास क्या बचेगा, I D L sine theta upon R square. तो बी की वैल्यू हमारे पास क्या बचेगी, वेक्टर प्रोडक्ट को सॉल्व करके क्या बचेगी, mu zero upon four pi I D L sine theta upon R square, ठीक है। तो इसमें हम देख रहे हैं कि जो आपका मैग्नेटिक फील्ड है वो भी आर के स्क्वायर पे इन्वर्सली डिपेंड करता है। तो वेक्टर प्रोडक्ट को सॉल्व करके, पहले जब हमने वेक्टर प्रोडक्ट नहीं किया था तो नीचे आर क्यूब था, लेकिन वेक्टर प्रोडक्ट को सॉल्व करके न्यूमिनेटर का जो आर है और एक डिनोमिनेटर का आर आपका कैंसिल हो जाएगा और आपके पास बचेगा mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. तो इसका मतलब जो आपका मैग्नेटिक फील्ड है बी, ये भी आपका किस पे डिपेंड कर रहा है, मैग्नेटिक फील्ड का जो बी है ये भी आपका inversely proportional to the square of the distance between the source and point, point और सोर्स के बीच का ये डिस्टेंस है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि दोनों में क्या सिमिलैरिटी है, दोनों जो है वो आपके लॉन्ग रेंज फोर्स होते हैं और दोनों ही जो है वो आपके इन्वर्सली डिपेंड करते हैं स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस पे, ठीक है। और नेक्स्ट इनमें सिमिलैरिटी क्या है, the principle of superposition applies to both field, यानी कि प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन जो मैग्नेटिक फील्ड पे भी अप्लाई कर सकते हैं और फोर्स पे भी हम अप्लाई कर सकते हैं। उसमें हमने देखा कि पहले चार्ज की वजह से जो फोर्स है, दूसरे की वजह से जो फोर्स है, तीसरे की वजह से जो फोर्स है, ऐसे ही हम बहुत सारे फोर्सेस को ऐड कर सकते हैं। ऐसे ही जो है हम इनकी मैग्नेटिक फील्ड को भी ऐड कर सकते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन कहते हैं। तो यानी कि दोनों, अ, में प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन जो है हम अप्लाई कर सकते हैं। In this connection note that magnetic field is linear in the source I D L just as electric field is linear in source electric charge. तो यहाँ पे हम देखें कि जो मैग्नेटिक फील्ड का सोर्स है वो क्या है आपका I D L. इसमें हमने देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस हो रही है, करंट एलिमेंट I D L के द्वारा प्रोड्यूस हो रही है। और जो इलेक्ट्रिक, जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस हो रही है, आपकी इलेक्ट्रिक चार्ज के द्वारा, ठीक। हमने देखा कि जो आपका अगर यहाँ पे कोई भी चार्ज क्यू है, कोई भी चार्ज क्यू है, ये प्रोड्यूस करता है, ये चार्ज आपका एक इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है, ठीक है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड कौन प्रोड्यूस करता है? एक इलेक्ट्रिक चार्ज जो है वो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड कौन प्रोड्यूस करता है? तो अगर हम देखें कि कोई भी आपका करंट कैरिंग एलिमेंट है, अगर आपका कोई भी करंट कैरिंग एलिमेंट है तो वो आपका मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करता है। तो मैग्नेटिक फील्ड आपका कौन प्रोड्यूस करता है? करंट कैरिंग एलिमेंट या करंट कैरिंग कंडक्टर। तो करंट कैरिंग एलिमेंट जो I D L होगा ये मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करेगा, और जो चार्ज है क्यू वो आपका इलेक्ट्रिक चार्ज को प्रोड्यूस करेगा। ठीक है, तो यहाँ पे हमने दिया कि जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस होती है, उसका क्या सोर्स है? उसका सोर्स है करंट कैरिंग वायर यानी कि I D L. और जो इलेक्ट्रिक फील्ड है उसका सोर्स क्या है? इलेक्ट्रिक चार्ज, यानी कि जो इलेक्ट्रिक चार्ज है वो आपका इलेक्ट्रिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है और I D L जो है ये आपका मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है। चार्ज क्यू इलेक्ट्रिक फील्ड को और I D L जो है मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस करता है। तो ये दोनों के चार्ज हो गए। तो सेकंड पॉइंट में भी यही बताया गया है कि जो आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड है यानी कि जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस की जाती है? इलेक्ट्रिक चार्ज के द्वारा। और जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस की जाती है? I D L. ठीक है, तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो इलेक्ट्रिक चार्ज है वो आपका स्केलर होता है। इलेक्ट्रिक फील्ड किसके द्वारा प्रोड्यूस की जा रही है? इलेक्ट्रिक चार्ज के द्वारा। और इलेक्ट्रिक चार्ज जो होता है ये आपका स्केलर क्वांटिटी होती है। जबकि जो मैग्नेटिक फील्ड है वो किसके द्वारा प्रोड्यूस की जा रही है? I D L के। तो इसमें I D L, D L जो है ये आपकी एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो यानी कि ये जिसके द्वारा ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस हो रही है ये आपका एक वेक्टर सोर्स होता है। ठीक है, तो चार्ज जो है इसको प्रोड्यूस कर रहा है इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड को, और चार्ज जो है ये आपकी स्केलर क्वांटिटी होती है। और मैग्नेटिक फील्ड किसके द्वारा प्रोड्यूस हो रही है? एक करंट कैरिंग एलिमेंट के द्वारा, I D L के द्वारा। और डी एल को हम ऐसे लिखते हैं I D L. तो यानी कि ये क्या है आपका एक वेक्टर सोर्स है और ये किसको प्रोड्यूस करता है? मैग्नेटिक फील्ड को। तो this is the source of magnetic field. तो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो सोर्स है वो आपका एक स्केलर सोर्स होता है और मैग्नेटिक फील्ड का जो सोर्स होता है वो आपका एक वेक्टर सोर्स होता है और इसको हम क्या लिखते हैं? I D L. इसके बाद है electrostatic field is along the displacement vector joining the source and the field point and the magnetic field is perpendicular to the plane containing the displacement vector R and the current I D L. तो इसमें फिर नेक्स्ट पॉइंट क्या बताया है कि जो आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड है उसकी जो डायरेक्शन होती है वो किसके अलोंग होती है। जैसे कि मान लो ये आपका कोई भी, अ, चार्ज है, ठीक है, और यहाँ पे अगर हमें इस पॉइंट पे इलेक्ट्रिक फील्ड देखनी है तो यानी कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी ये इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो आपका कोई पॉजिटिव चार्ज है और यहाँ पे हम इस पॉइंट पे देख रहे हैं कितनी है, तो यानी कि इसकी जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो अलोंग the unit vector होती है, अलोंग the position vector भी हम इसको कह सकते हैं। यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन होती है that is along the position vector. ये हमने इलेक्ट्रिक फील्ड में देखा, ठीक है, कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड की जो डायरेक्शन होती है वो डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के यानी कि पोजीशन वेक्टर के अलोंग होती है। यानी कि यहाँ पे अगर आपका कोई भी चार्ज है क्यू और इस पॉइंट पे अगर आपको देखनी है तो दोनों को ज्वाइन करने वाले पॉइंट के अलोंग, अगर हमें यहाँ पे देखनी है तो उसकी जो डायरेक्शन होगी वो इस अलोंग होगी, ठीक है। तो इलेक्ट्रिक फील्ड की जो डायरेक्शन होती है चार्ज को पॉइंट पी से जोड़ने वाली लाइन के अलोंग होती है, ये हम पढ़ चुके हैं इसको इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में। और मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन अभी हमने देखा कि जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होती है वो जो है डिस्प्लेसमेंट वेक्टर are के भी परपेंडिकुलर होती है और करंट एलिमेंट I D L के भी परपेंडिकुलर होती है, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन है that is along the displacement vector. Electric field की जो डायरेक्शन होती है वो आपकी आर के अलोंग होती है इलेक्ट्रिक फील्ड के केस में, लेकिन जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होती है उसमें हमने देखा कि ये किसके बराबर होता है, I D L cross R के बराबर। इसका मतलब वो आर के भी परपेंडिकुलर है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के भी परपेंडिकुलर है और करंट एलिमेंट के भी परपेंडिकुलर है। नेक्स्ट पॉइंट है इसमें there is an angle dependence in the Biot Savart law which is not present in the electrostatic case. तो इलेक्ट्रोस्टैटिक केस में जब भी हम इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते हैं तो वो एंगल पे डिपेंड नहीं करती है। तो जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड है वो हमारी एंगल पे डिपेंड नहीं करती है, जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो हमारी एंगल पे डिपेंड नहीं करती है, लेकिन जो हमारी मैग्नेटिक फील्ड है, मैग्नेटिक फील्ड है वो हमारी, अ, एंगल पे भी डिपेंड करती है। The magnetic field at in the direction of D L is zero along this line theta is equal to zero and D B is equal to zero. तो ये हमने देखा कि जो हमारी, अ, मैग्नेटिक फील्ड है वो हमारी एंगल पे भी डिपेंड करती है, ठीक है। तो इस वाले में हमने पढ़ा what are the similarities and the differences between Biot Savart law and Coulomb's law. तो यहाँ पे हमने देखा कि दोनों जो होते हैं वो लॉन्ग रेंज फोर्सेस होते हैं, दोनों जो हैं वो आपके inversely proportional to the square of the distance from the source to the point of interest, दोनों जो हैं वो सुपरपोजिशन प्रिंसिपल को फॉलो करते हैं, ठीक है। फिर हमने सेकंड पॉइंट में देखा कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड का जो सोर्स होता है वो स्केलर सोर्स होता है जो इलेक्ट्रिक चार्ज होता है, और मैग्नेटिक फील्ड का जो सोर्स होता है वो आपका वेक्टर सोर्स होता है जो कि आइडियल होता है। फिर हमने देखा कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड की डायरेक्शन होती है that is along the, uh, displacement vector, और जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन है वो परपेंडिकुलर होती है डिस्प्लेसमेंट वेक्टर के भी और करंट एलिमेंट के भी। फिर हमने देखा कि जो इलेक्ट्रिक फील्ड है वो आपकी एंगल पे डिपेंड नहीं कर रही है, बल्कि जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड है वो आपकी, अ, एंगल पे भी डिपेंड करती है।
नेक्स्ट है इसमें फिर परमिटिविटी एंड परमेबिलिटी, ठीक है। तो इसमें दिया है आपका what is the permittivity and permeability, permittivity and permeability. तो जो आपकी परमिटिविटी होती है इसको हमें पता है, इसको हम किससे लिखते हैं, एप्सिलॉन से लिखते हैं। Epsilon naught is the permittivity, और जो परमेबिलिटी होती है उसको हम किससे लिखते हैं, म्यू नॉट से। तो जो परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस हमने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ा था, absolute permittivity of free space Coulomb's law में, जिसमें हमने पढ़ा था कि जो कूलम्स लॉ होता है आपका दो चार्जेस के बीच में, वो किसके बराबर होता है, one upon four pi epsilon naught Q one Q two by R square. तो ये जो एप्सिलॉन नॉट होता है इसको हम क्या कहते हैं, परमिटिविटी। तो ये जो एप्सिलॉन नॉट है ये आपका क्या होगा, परमिटिविटी, ठीक है। और जो परमेबिलिटी होगा, तो अभी हमने मैग्नेटिक फील्ड के केस में लिखा कि जो आपका मैग्नेटिक फील्ड होगा that is equal to mu zero upon four pi, ठीक है, I D L sine theta upon R square. तो यहाँ पे ये जो म्यू ज़ीरो है ये आपकी क्या होती है, परमेबिलिटी। तो जो परमिटिविटी है वो क्या होगी आपकी, एप्सिलॉन नॉट, परमिटिविटी जो है वो एप्सिलॉन नॉट होगी और परमेबिलिटी जो है वो आपकी म्यू नॉट होगी। तो, तो देख लेते हैं हम इनमें क्या डेफिनेशन बताई है यहाँ पे। इलेक्ट्रिक परमिटिविटी, ठीक है, तो जो आपकी परमिटिविटी होती है electric permittivity epsilon naught is the physical quantity, एक आपकी फिजिकल क्वांटिटी होती है that determines the degree of interaction of electric field with the medium. Electric permittivity हमें क्या बताती है कि कोई भी जो मीडियम है वो इलेक्ट्रिक फील्ड के साथ में कैसे इंटरेक्शन करेगा, यानी कि जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो मीडियम के साथ में कैसे इंटरेक्शन करती है। तो इलेक्ट्रिक परमिटिविटी एक ऐसी क्वांटिटी होती है जो हमें ये बताती है कि interaction of electric field with medium, कि किसी की भी मीडियम में इलेक्ट्रिक फील्ड का कैसा इंटरेक्शन होगा, ठीक है। हाउएवर मैग्नेटिक परमेबिलिटी हमें क्या बताती है, मैग्नेटिक परमेबिलिटी को हम क्या लिखते हैं, म्यू नॉट। तो मैग्नेटिक परमेबिलिटी हमें क्या बताती है, it is the physical quantity that measures the ability of a substance to acquire magnetization in a magnetic field, ठीक है। तो यानी कि इसमें क्या बताया गया कि अगर यहाँ पे आपने कोई भी, अ, मैग्नेटिक फील्ड, कोई भी मान लो आपने यहाँ पे आयरन रखा हुआ है और उस आयरन के पास में अगर आप एक दूसरा मैग्नेट रख देते हो, ठीक है, तो ये भी क्या बन जाएगा, ये भी आपका एक मैग्नेट बन जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब कि ज-, जब भी आप किसी दूसरे, अ, मटेरियल को किसी भी मैग्नेटिक फील्ड में रखते हो तो वो कितना मैग्नेटाइज होता है, यानी कि आपके पास आपने कोई भी, अ, मान लो यहाँ पे दो मैग्नेट लगा रखे हैं, एक नॉर्थ और एक साउथ, तो मान लो आपने एक यहाँ पे आयरन का रखा, तो जो आयरन वाला है ये ज़्यादा मैग्नेटाइज होगा। फिर आयरन को हटा के आपने किसका रख दिया, एक स्टील का रख दिया, तो जो स्टील वाला है वो आपका कम मैग्नेटाइज होगा, ठीक है। तो इसका मतलब ये होता है इसके में परमेबिलिटी। तो परमेबिलिटी का मतलब कि ऐसे दो सब्सटेंस तो जो आयरन वाला सब्सटेंस है वो आपका ज़्यादा मैग्नेटाइज हुआ है और जो स्टील वाला सब्सटेंस है वो आपका कम मैग्नेटाइज हुआ है। इसका मतलब परमेबिलिटी किसकी ज़्यादा है? आयरन वाले की परमेबिलिटी ज़्यादा है। तो परमेबिलिटी का मतलब कि ये जो आयरन वाला है ये परमिशन दे रहा है मैग्नेटिक फील्ड को अपने अंदर जाने की। तो कौन जो है, कौन सा मटेरियल कितनी परमिशन दे रहा है मैग्नेटिक फील्ड को पेनिट्रेट करने की, ठीक है। तो इसी को ही हम कहते हैं कि मैग्नेटिक परमेबिलिटी का मतलब क्या होता है कि जब किसी भी सब्सटेंस को अगर हम मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखें तो वो मैग्नेट बन जाती है, तो वो कितना अच्छा मैग्नेट बनती है उसी को ही हम क्या कहते हैं, मैग्नेटिक परमेबिलिटी कहते हैं, म्यू नॉट। तो यानी कि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर अगर हम किसी भी सब्सटेंस को रखें, आयरन को रखें, निकल को रखें, कोबाल्ट को रखें, तो वो सारे आपके मैग्नेट बन जाते हैं। तो कौन सा मटेरियल जो है वो कितना अच्छा मैग्नेट बनेगा उसी को ही हम कहते हैं म्यू नॉट। यानी कि ये क्या दे रहे हैं, ये परमिशन दे रहे हैं मैग्नेटिक फील्ड को अपने अंदर से जाने के लिए, ठीक है। और इसके बाद फिर एप्सिलॉन not तो क्या हो गई आपकी absolute permittivity of the free space या परमिटिविटी, इसका मतलब क्या है कि जो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड है वो किसी भी मीडियम के साथ में वो कैसे इंटरेक्ट करती है। तो दोनों के बीच में ये रिलेशन है। तो ये यहाँ पे है आपका, तो यहाँ पे आपको गिवन है कि म्यू, तो यहाँ पे आपको गिवन है कि म्यू नोट और एप्सिलॉन not है, दोनों को फिर हमने क्या किया, फोर पाई से मल्टीप्लाई कर दिया और फोर पाई से डिवाइड कर दिया। तो इसको जो है हमने फोर पाई से मल्टीप्लाई कर दिया और फोर पाई से डिवाइड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका इस वाले फोर पाई एप्सिलॉन not को हम इकट्ठा लिख लेंगे। तो ये वाला जो फोर पाई एप्सिलॉन not है इसको हमने इकट्ठा लिख लिया और दूसरे वाला कौन सा बचा, mu naught upon four pi, तो इसको हमने ऐसे लिख लिया mu naught upon four pi, ठीक है। तो ये फोर पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू हमें पता है, ठीक है। हमें जो है one upon four pi epsilon naught की वैल्यू पता होती है। कूलम्स लॉ में हमने one upon four pi epsilon naught की वैल्यू पढ़ी थी, वो कितनी थी, nine into ten S to power nine. तो ये वाली वैल्यू हमने पढ़ी थी nine into ten S to power nine, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपकी फोर पाई एप्सिलॉन not की वैल्यू होती है वो हो जाएगी आपकी, इसकी वैल्यू हो जाएगी one upon nine into ten S to power nine, ठीक है। और म्यू नॉट की मैंने वैल्यू बताई थी, म्यू नॉट की वैल्यू जो होती है वो किसके बराबर होती है, four pi into ten S to power minus seven. तो ये वाली वैल्यू मैंने आपकी म्यू नॉट की बताई थी। तो four pi four pi by epsilon naught की जो वैल्यू होती है वो होती है आपकी one upon nine into ten S to power nine. और म्यू नॉट की वैल्यू मैंने आपको बताई थी four pi into ten S to power minus seven और नीचे क्या है ये आपका फोर पाई है। तो फोर पाई से फोर पाई आपका कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो ये बचेगा आपके पास, ऊपर बचेगा आपके पास ten S to power minus seven और नीचे बचेगा nine into ten S to power nine. तो इसको सॉल्व करके जो आएगा आपका One upon three into ten to power eight square और इसको हम क्या लिख सकते हैं? वन अपॉन सी स्क्वेयर यानी कि हम ऐसे भी लिख सकते हैं कि जो सी स्क्वेयर की वैल्यू आएगी that is equal to one upon mu naught epsilon naught ठीक है? और सी क्या है? That is the speed of electromagnetic wave तो ये आपकी स्पीड ऑफ़ लाइट भी होती है और इसको हम स्पीड ऑफ़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव भी कहते हैं। ठीक है? तो यहाँ पे जो म्यू नॉट है, ये आपकी क्या है? परमेबिलिटी और जो एप्सिलॉन नॉट है, इसको हम कहते हैं परमिटिविटी तो ये जो होती है, ये आपकी परमिटिविटी होती है और ये जो होती है, ये आपकी परमिएबिलिटी होती है। तो दोनों में आपको कंफ्यूज नहीं करना और ये रिलेशन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। Thank you.